हेलो दोस्तों, welcome to the wisdom tooth. दोस्तों, China लगातार कोशिश कर रहे हैं हमारे एरिया में घुसने की, जिसकी वजह से हम इंडिया के अंदर China को लेकर बहुत ही गुस्सा है। एंड ऑलमोस्ट आजकल न्यूज़ में China ही छाया रहता है। China की इकॉनमी, हमारी इकॉनमी, China के प्रोडक्ट्स को कैसे बॉयकॉट किया जाए एंड China ये सब क्यों कर रहा है, आखिर China मतलब क्या दिखाना चाहता है वगैरह वगैरह। तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे China के इस एग्रेशन के बिहाइंड के जो पीछे जो फिलॉसफी है, जो एजेंडा है, चाहे China ये सब कर क्यों रहा है, वो क्या चाहता, क्या दिखाना क्या चाहता है, वो दुनिया को क्या दिखाना चाहता है या फिर कुछ ऐसा है जो अपने ही लोगों को वो दिखाना चाहता है। हम इन सब टॉपिक पे आज बात करेंगे। Wisdom Tooth पे और भी कई सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पे वीडियोस बने हुए हैं जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर कोई ऐसी चीज़ है जो China नहीं करना चाहेगा आज, तो वो है लड़ाई। तो आप कहेंगे कि अगर वो लड़ाई ही नहीं करना चाहता तो वो फिर जो सब कर रहा है बॉर्डर पे वैसा क्यों हो रहा है? तो उसका एक सिंपल जवाब है दोस्तों। पहली बात तो इसके लिए आपको ये समझना होगा कि जो China आज हमारे साथ कर रहा है वो सिर्फ हमारे साथ नहीं कर रहा। तो फिर वापस आते हैं हम। तो China एक्चुअली क्या है, अपने आप को आज के डेट में ग्लोबल लीडर बनाना चाहता है और वो China अमेरिका को हटाना चाहता है। एंड टू बी ऑनेस्ट, वो हमें इस रेस में देखता ही नहीं। वो बस ये चाहता है कि हम अपनी प्रॉब्लम्स में बिज़ी रहें और अगर हम अपनी प्रॉब्लम्स में बिज़ी ना हो के आगे डेवलपमेंट कर रहे हैं तो वो हमारे लिए प्रॉब्लम्स खड़ी करता है। क्योंकि उसे ये ज़रूर पता है कि अगर कोई कंट्री है जो उसे इन फ्यूचर टक्कर दे सकती है या फिर हो सकता है कि उसे ग्लोबल लीडरशिप होने के बाद वहाँ से हटा सकती है, तो वो इंडिया है। और यही कारण है कि आज के डेट में China Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Myanmar, Bangladesh को अपना दोस्त बनाना चाहता है और हमें चारों तरफ से घेरना चाहता है। ठीक है, ये तो बहुत ही आसान सा समझना, लेकिन जो हमारा मेन मुद्दा है इस वीडियो का वो ये है कि आखिर ये अभी पिछले कुछ दिनों से ऐसा क्यों हो रहा है। पहले डोकलाम हुआ, अब लद्दाख हो रहा है। तो यानी कि ये ऐसी कौन-कौन से रीजंस हैं जो अभी उभरे हैं या अभी बाहर आए हैं जिसकी वजह से China ऐसा कर रहा है। तो हम इस वीडियो को दो पार्ट में बनाएंगे, दो पार्ट में समझेंगे। एक होगा एक्सटर्नल प्रॉब्लम जो China एक्सटर्नल यानी कि अपने देश के बाहर आ, मतलब ट्रीट कर रहा है, जिन प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा है। और एक प्रॉब्लम, एक पार्ट में हम ये समझेंगे कि इंटरनली China के अंदर। पहला कारण है कि China की इंटरनल प्रॉब्लम। देखिए, China के अंदर जो कुछ भी होता है वो बाहर की दुनिया तक नहीं आती, बट हाँ, अगर चाइनीज़ सरकार कुछ अच्छा करती है तो वो ज़रूर उसको दस गुना बढ़ा के कहती है। China में ऐसा बहुत कुछ हो रहा है जिससे वहाँ के लोग परेशान हैं, जैसे कि धर्म को लेकर कोई आज़ादी नहीं है। वहाँ लोग अपने धर्म भी चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के बनाए नियम पे पालन करते हैं, फिर चाहे वो तिब्बत के बुद्धिस्ट हों, मेनलैंड China में रह रहे क्रिश्चियन या फिर वेस्टर्न China में रह रहे उइघुर मुस्लिम्स।
उइगुर मुस्लिम की तो बहुत ही ख़राब हालत कर रखी है चाइनीज़ गवर्नमेंट ने। वहाँ मुस्लिम 18 साल से कम उम्र के हों तो मॉस्क नहीं जा सकते, मस्जिद नहीं जा सकते, बुर्का वगैरह नहीं पहन सकते और यहाँ तक कि किसी भी तरह के इंटरनल वायलेंस को भी वहाँ की सरकार टेररिज्म का टैग देती है। इनफैक्ट यहाँ यहाँ तक कि जो मदरसा या नमाज़ पढ़ने से रिलेटेड जो वहाँ के नियम हैं, उस पर भी काफ़ी सारे लिमिटेशंस हैं। आप रिलीजियस स्टडी जो मदरसा में पढ़ाया जाता है, उस पर भी कई सारे लिमिटेशंस हैं। आप अगर चाइनीज़ सरकार अगर किसी को सारे मस्जिद को ये परमिशन नहीं देती, सारे मदरसा को ये परमिशन नहीं देती, उसने कुछ डिसाइड कर रखा है, वहीं सारे इस्लामिक लॉज के हिसाब से आप काम कर सकते हैं। यहाँ एक बहुत इंटरेस्टिंग बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। पाकिस्तान के पास कुछ भी नहीं होता हमारे खिलाफ इंटरनेशनल लेवल पे बोलने के लिए तो वो ये कहता है कि भारत में मुसलमानों को टॉर्चर किया जाता है, लेकिन वो China को कभी कुछ नहीं कहता, क्योंकि China जब भी पाकिस्तान कुछ ऐसा कहना कहता है या सोचता ही है, तभी China उसका मुंह बंद कर देती है पैसा देकर, और उन्हीं पैसों से फिर पाकिस्तान इंडिया में हिंदू मुसलमान को लड़वाता है और अपनी रोटी सेकता है इंटरनेशनल लेवल पे। ये तो ही धर्म की बात। इसके अलावा भी China में वहाँ के लोगों को एक बेसिक फ्रीडम नहीं है सोशल और पर्सनल लेवल पे। वो जैसे कि हम यहाँ पर सोशल मीडिया यूज़ कर सकते हैं, वो ना ही गूगल यूज़ कर सकते हैं, ना ही फेसबुक यूज़ कर सकते हैं, ना ही व्हाट्सएप यूज़ कर सकते हैं। और अगर ये कंपनियाँ गूगल, फेसबुक, व्हाट्सएप जैसी कंपनियाँ वहाँ चलती भी हैं तो चाइनीज़ गवर्नमेंट की कंपनी होती है जो इन इनके थ्रू जाने वाले सारे डेटा को मॉनिटर करती है, ठीक है। और अगर कोई इंसान वहाँ सरकार के ख़िलाफ़ कुछ लिखता है, कुछ बोलता है या कुछ सोशल मीडिया पे पोस्ट करता है, तो उसे सीधे उसके घर से उठा लिया जाता है, क्योंकि ये जो चाइनीज़ कंपनियाँ होती हैं इनको उसका आईपी एड्रेस वगैरह सब कुछ पता हो जाता है डेटा मॉनिटर के थ्रू। तो ये उनको अपने घर से सीधे उठा लिया जाता है और फिर उसके साथ जो होता है वो उसके परिवार वाले भी नहीं जान पाते। बट हाँ, मैं जो कुछ भी ये बोल रहा हूँ, अगर आपको ये सारा फेक लग रहा हो तो मैं बता दूँ कि रियल सिचुएशन एक्चुअली इससे भी ज़्यादा भयानक है, क्योंकि जो भी डेटा, जो भी रिपोर्ट्स आती हैं इंटरनेशनल लेवल पे, वो इससे भी भयानक सिचुएशन कहती हैं। ये वही सिचुएशंस है जो चाइनीज़ सरकार काइंड ऑफ इग्नोर कर देती है कंट्रोल करना, तो बाहर की दुनिया को पता चल जाता है। इसके अलावा भी कई सारी प्रॉब्लम्स हैं जो हालांकि बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है, बट China सरकार के तानाशाही के सामने छोटी लगने लगती हैं। जैसे कि अभी पूरे China में कुछ दिन पहले तक वन चाइल्ड पॉलिसी थी, जो कि अब कुछ एरिया में रह गई है। लेबर यूनियंस नहीं होते वहाँ पर, आपका आपको काम करने की आज़ादी नहीं है, आपको क्या काम करना है, कहाँ जाके करना है, उसके लिए आपको सरकार से परमिशन लेना होता है, आप एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकते हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे कि सरकार इतनी बुरी है तो लोग इसे हटा क्यों नहीं देते। तो दोस्तों, इसका कारण है China की इकॉनमी और लोगों का डेवलपमेंट। पिछले 50 साल में China ने अपनी इकॉनमी पर शानदार काम किया है और लोगों को बहुत ही अमीर बनाया है।
लेकिन अब China की इकॉनमी धीरे धीरे कमज़ोर हो रही है क्योंकि भारत, बांग्लादेश, वियतनाम, मलेशिया, सिंगापुर जैसी कंट्रीज़ कंपटीशन में आ गई हैं और China की कई सारी कंपनियाँ जो China में इन्वेस्ट करके बैठी हुई थी बहुत सालों से बाहर दुनिया से आके, वो अब अपना प्लांट वगैरह, अपनी कंपनी, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर शिफ्ट कर रही हैं इन सब कंट्रीज़ में, जिसकी वजह से वहाँ के कई सारे लोगों की नौकरियाँ जा चुकी हैं एंड इकोनॉमी लेवल पर कई लोगों की हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी है, जिसकी वजह से लोगों का गुस्सा अब धीरे धीरे बाहर आ रहा है। In fact Chinese president Xi Jinping ने अपने आप को हमेशा के लिए प्रेसिडेंट भी बना दिया है हाल ही में कुछ दिन पहले, जिसकी वजह से उनके ही पार्टी के लोग अब उनसे नाराज़ हैं। तो जाहिर सी बात है, उन नाराज़ लोगों के सपोर्टर्स भी नाराज़ हैं। और तब फिर आया कोरोना वायरस। कोरोना वायरस ने China की ऐसी तैसी कर दी। वहाँ लाखों लोग बेरोजगार हो गए, कई हज़ार लोग मर गए। कई इंटरनेशनल रिपोर्ट्स का दावा है कि China ने कोरोना के नंबर को छुपाया है क्योंकि ये नंबर लाखों में था। एंड ये जो इंटरनेशनल लेवल पे सारे देश आज के डेट में China को भला बुरा बोल रहे हैं, यूरोपियन कंट्रीज़, इंडिया में भी आपको पता ही है China के अगेंस्ट में क्या क्या हो रहा है, इससे China की बहुत बदनामी हो रही है और वहाँ के लोग काफ़ी इंसल्टेड फील कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनका सारा गुस्सा उनके सरकार पे है, क्योंकि ये सब सारे उनके सरकार के पॉलिसीज़ के वजह से हो रहा है। और ये बातें जो चल रही हैं दुनिया भर में और जो लोगों के अंदर ही अंदर मन में चल रही हैं, ये चाइनीज़ प्रेसिडेंट को भी पता है। इसीलिए वो आज वो सब कुछ करने को तैयार हैं और कर भी रहे हैं, जिसकी वजह से उनके इमेज को हीरो की तरह दिखा। तो शी जिनपिंग अपने पड़ोसियों पे प्रेशर बना रहे हैं ताकि वो बैकफुट पे आ जाएं और उनकी इज्जत उन चाइनीज़ लोगों के सामने, यानी कि शी जिनपिंग की इज्जत उनके लोगों के सामने सौ गुना बढ़ जाए। अब आते हैं दूसरे कारण पे, जो कि है एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स, यानी कि China के बाहर के कारण। अमेरिका के प्रेसिडेंट ट्रंप पूरी तरह से अगेंस्ट है China के। कई सारी चाइनीज़ कंपनी को इनडायरेक्टली उन्होंने अमेरिका छोड़ने पर मजबूर कर दिया। कई सारे चाइनीज़ लोग जो काम करते थे China अमेरिका में एंड कई सारे चाइनीज़ स्टूडेंट जो पढ़ते थे, उनकी इतनी बेइज्जती हुई अमेरिका में कि उन्होंने अमेरिका छोड़ दिया। आप इस पॉइंट को मेरे पहले बताए हुए पॉइंट से जोड़िए कि ये लोगों में जो अमेरिका से ऑलमोस्ट बेइज्जत हो गए, उन्होंने अमेरिका को छोड़ा चाइनीज़ लोग, इन लोगों के अंदर कितना गुस्सा होगा अपनी सरकार को लेके। उसके बाद फिर ट्रंप ने जो अमेरिका की कंपनीज थी जो China में इन्वेस्ट करके बैठी हुई थी, China में अपना काम कर रही थी, उन कंपनियों को बोला कि आप धीरे धीरे China से शिफ्ट करिए अपने आप को इंडिया, वियतनाम जैसे देशों में। सिर्फ इन्हीं कुछ डिसीजंस जो ट्रंप ने लिया उसकी वजह से China को लाखों करोड़ों का नुकसान हो गया है। इंडिया ने जब आर्टिकल 370 हटाया था तब हमने अपने मैप को, जे एंड के मैप यानी कि जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख के मैप को, जो हमने नया मैप रिलीज़ किया था, उसको इंटरनेशनल लेवल पे बड़े ही ज़ोर से रखा, बड़े ही यू नो एक पावरफुल कंट्री के रूप में हमने इंटरनेशनल लेवल पे रखा। और जब इस मैप पे आ, हमने इस मैप को रखा तो फिर China को ये टेंशन हुई कि जो पीओके में यानी कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो चाइनीज़ प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है करोड़ों का, जिसको सीपीईसी प्रोजेक्ट भी कहते हैं, उसको, उसके रिगार्डिंग China को टेंशन होने लगी। इनफैक्ट जो हमने बाला बालाकोट स्ट्राइक किया था, उसमें जहां हमने बम गिराए थे वो China के सीपीईसी प्रोजेक्ट से मात्र कुछ ही किलोमीटर पे थे। इसके बाद हमने पिछले 10 सालों में China से लगे बॉर्डर के इंफ्रा को बहुत ही तेज़ी से बढ़ाया है। इनफैक्ट आज के डेट में ऑलमोस्ट हमारे 80 परसेंट रोड कंप्लीट हैं। इन सब ने China की नींद हराम कर रखी है, जिसकी वजह से वो हम पे प्रेशर बना रहा है कि हम डर जाएं और ये सब रोक दें। फिर आते हैं साउथ China सी में। इस एरिया में लगभग उसकी लड़ाई सबसे है, चाहे वो जापान हो, साउथ कोरिया हो, ताइवान हो, इनफैक्ट ऑस्ट्रेलिया तक भी, जो कि बहुत ही ज़्यादा साउथ में है। वो कहता है कि ये पूरा सी उसका है, जो कि इंटरनेशनल लॉज के हिसाब से गलत है, पूरी तरह गलत। इनफैक्ट रिसेंटली उसने कुछ कंट्रीज़ के शिप्स को, जो कि साउथ China सी में मूव कर रही थी, उस पर फायरिंग कर दी और जिसकी वजह से वो वो जो शिप थी वो डूब भी गई थी। तो आपने देखा China किस तरह अपने सारे नेबर्स को, चाहे वो ईस्टर्न एरिया में ईस्टर्न तरफ हो, चाहे सदर्न तरफ हो, चाहे वेस्टर्न तरफ हो, परेशान कर रहा है। और वो ये सब सिर्फ इसलिए कर रहा है क्योंकि वो एक एम्पायर बनाना चाहता है। एंड अभी जब पूरी दुनिया इस कोरोना वायरस की बीमारी से लड़ रही है, अपने लोगों की जान बचा बचाने में लगी है, तब China सोच रहा है कि यही सही वक्त है सब पे एक साथ हमला करने का। और आज वो India, Italy, Vietnam, Philippines, Australia and America से एक साथ पंगे ले रहा है, जो मुझे लगता है कि China की सबसे बड़ी भूल साबित होने वाली है इतिहास में। दोस्तों, ये टॉपिक मुझे बहुत ही ज़्यादा लंबा एंड डिटेल्ड लगता है, बट मैंने कोशिश की है कि कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा बातें बता सकूं। बट अच्छा होगा आप इस वीडियो के थ्रू एक डिस्कशन करें, अपने सारे ओपिनियन अपने सारे ओपिनियंस को कमेंट सेक्शन में डालें और अगर कोई सवाल है तो उसे पूछें। I will be more than happy to answer your questions. And yes, if you like the video then please hit the like button. Thank you very much.